लेकिन सुधांशु जी, पाकिस्तान पाकिस्तान का जिक्र हुआ तो
आज तो हकीकत यह है।
नहीं, एक मिनट, एक मिनट समीर जी,
मैं बता दूं, एक एक मिनट, पाकिस्तान का जिक्र हुआ, आपकी पार्टी के तमाम बड़े-बड़े नेता जो हैं वो ये कह रहे हैं कि 400 पार इसलिए चाहिए क्योंकि पीओके को वापस लाना है, पीओके हमारा है, पीओके को वापस लाना है। कपिल सिब्बल साहब ने आज ही पूछा है कि अगर 400 पार नहीं हुए तो पीओके वापस नहीं लाएंगे क्या?
आप सुनिए, देखिए, जब से हमारी सरकार आई है हमने हालात क्या किया है। पिछले 10 साल भारत के इतिहास के इकलौते 10 साल हैं जब हमने पाकिस्तान से कोई ऑफिशियल बायलैटरल डायलॉग नहीं किया, कोई औपचारिक द्विपक्षीय वार्ता नहीं की।
हम्म,
और उसके बाद हालात क्या हैं कि पीओके में खुद नारे लग रहे हैं कि हमें हिंदुस्तान के साथ होना चाहिए। उसके बाद हमने हालात वो किए बगैर बात किए हुए कि पाकिस्तान की नेशनल असेंबली, वहां के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने उस समय के फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी साहब को कोट करते हुए कहा कि शाह महमूद कुरैशी साहब बैठे हुए थे, पाकिस्तान के आर्मी चीफ आए और उनके पैर कांप रहे थे। उन्होंने कहा खुदा का वास्ता है अभिनंदन को वापस कर दो वरना शाम तक इंडिया अटैक कर देगा। अरे पैर कांपने की बात तो सन इकहत्तर में नहीं हुई, हमने वो वो करके दिखाया। और आज स्थिति यह है, आज स्थिति यह है, सबसे बड़ी बात हमने जानते क्या करके दिखाई, मैं यहां के लोगों को बताना चाहता हूं।
अब मैं बोलना चाहती हूं,
अरे हम बचपन में बहुत सुनते थे कि राम मंदिर बनेगा तो मिडिल ईस्ट पेट्रोल देना बंद कर देंगे। आज राम मंदिर बन रहा है और यूनाइटेड अरब अमीरात के साथ भारत यूरोप यूएई कॉरिडोर भी बन रहा है। आज राम मंदिर भी बन रहा है और सऊदी अरब के crown prince Mohammed bin Salman G twenty के बाद एक दिन भारत में रुकते हैं व्यापार पे बात करने के लिए।
ठीक है,
और राम मंदिर भी बन रहा है और अबू धाबी में मंदिर भी बन रहा है।
मैं अब एक शब्द बोलना चाहती हूं।
और पाकिस्तान का हमने हालात जानते क्या किया कि उसका सबसे खासम खास यूनाइटेड अरब अमीरात, हम सफर हम निवाला हम प्याला हम राज, जिसके लिए वो चाहता था कि ये समर्थन देगा धारा 370 पे, उसने मोदी जी को highest civilian award order of Zayed दे दिया। सऊदी अरब ने उसका साथ नहीं दिया। आज हमने पाकिस्तान की इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में वो गत करके रखती है कि वो कह रहा होगा इस भरी दुनिया में कोई भी हमारा ना हुआ, गैर तो गैर थे अपनों का सहारा ना हुआ।
पर सुप्रिया जी भी आप मानती हैं क्या ये कि दुनिया में आज अपना दमखम भी दिखा रहा है भारत और अपनी सांस्कृतिक विरासत का सम्मान भी कर रहा है?
सुधांशु जी, सुधांशु जी हम प्याला, सुधांशु जी हम प्याला हम निवाला की बात कर रहे थे। काश इसी तकरीर से, काश इसी जज्बे से चीन का नाम आपके प्रधानमंत्री ले पाते। असलियत यह है कि 20 जाबाजों की गलवान में शहादत हुई और प्रधानमंत्री ने कहा कोई घुसा हुआ नहीं है। 20 कोर कमांडर लेवल की बातों के बाद, वार्ताओं के बाद हम 2020 की यथावत स्थिति नहीं बना पाए। हम चीन से 200 बिलियन डॉलर का ट्रेड कर रहे हैं, लोगों की आंख में धूल झोंक रहे हैं टिकटॉक बैन करके। अरे असलियत यह है कि चीन आपके घर में घुसा हुआ है, सारा का सारा लद्दाख सड़कों पर है, वहां पर लोग आमरण अनशन कर रहे हैं, आप वहां जाने की भी जरूरत नहीं समझते हैं। कश्मीर की बात करते हैं, चुनाव नहीं लड़ पा रहे वहां पर, तीन तीन सौ सीटों पर उम्मीदवार नहीं उतार पाए। अरे इतना बढ़िया था तो कश्मीर में चुनाव लड़के दिखाते ना, काहे भाग गए। असलियत यह है कि पाकिस्तान की चर्चा होनी चाहिए जब पाकिस्तान के दो टुकड़े किए इंदिरा गांधी ने सेना के शौर्य और पराक्रम के बल पर। सारा विश्व एक तरफ था, आंख में आंख डाल के पाकिस्तान के दो टुकड़े करके बांग्लादेश को जन्म दिया। आपकी तरह कोई घुसा हुआ नहीं है कहकर चुप नहीं बैठी। चीन को सबक सिखाइए, मैं आज कहती हूं पूरा विपक्ष आपके साथ है। चीन का नाम नहीं लेते हैं भाई। अरे वहां अरुणाचल में आपका सांसद कह रहा है अरुणाचल में गांव बसा रहे हैं। नेपाल ने अपने करेंसी नोट पर हमारी जगह लगा दी, हम चुप रहे। बांग्लादेश कॉक्स बाजार में सबमरीन बनाने की परमिशन दे रहा है, हम चुप बैठ रहे हैं। असलियत यह है ब्रिक्स के नए सदस्य हमारी यूएनएससी को रोक रहे हैं, हम चुप बैठे हुए हैं। किस तरह की बातें आप लोग करते हैं? असलियत यह है कि लच्छेदार बातें करना एक चीज है। हमारा विदेश मंत्री पॉडकास्ट में, जिस पॉडकास्ट में साहब भी जाते हैं, कहता है हम छोटी इकोनॉमी है, चीन बड़ी इकोनॉमी है, हम उससे कैसे लड़ेंगे? आप सेना के शौर्य और पराक्रम पे आपको भरोसा नहीं है, आप सेना का मनोबल तोड़ने का काम करते हैं। 2020 की यथावत स्थिति ना बनना, बार बार चीन कहता है, आपका प्रधानमंत्री भी तो कहता है कोई घुसा हुआ नहीं है, चीन का नाम क्यों नहीं लेते हैं? और पाकिस्तान की बात कृपया
ठीक है,
अब ले लूं भाई, अब नाम ले लूं, अनुमति हो तो।
करके वो लोग ना करें, कृपया करके वो लोग ना लें कि पाकिस्तान का नाम, जो असलियत में पाकिस्तान जाकर जिन्ना की मजार पर मत्था टेकते हैं। ये काम मत कीजिए, इस देश के करिए।
चलिए, वक्त हमारे पास थोड़ा सा कम है। सुधांशु जी जल्दी से एक कमेंट आप, जवाब।
आ, देखिए, अब मैं अपेक्षा करूंगा जैसे मैंने शांति से सुना है, अब जैसा मैंने शांति सुना वैसे सुनेंगे।
और फिर मेरा भी शुरुआत हमने उनसे करी थी।
देखिए इनको क्या भरोसा है। गलवान में हमारे 20 सैनिक बलिदान हुए, गोली नहीं चली हैंड टू हैंड फाइट में। और चाइना ने अपने एक भी मारे गए सैनिक तो छोड़िए, घायल सैनिक की भी लिस्ट नहीं जारी की। आपको यह आंकड़ा यकीन का लगता है कि 20 लोग हाथ की फाइट में मारे जाएं, उधर से एक भी मारा ना जाए, एक घायल भी ना हो? उस चीन के आंकड़े पे इनको भरोसा है। सोचिए ये देश की सेना के साथ क्या बर्ताव करना चाहते हैं। और राहुल गांधी कहते हैं कि हमारे सैनिकों को पीट रहे थे।
चीन के आंकड़े पे भरोसा नहीं है, अपनी सेना के आंकड़े पे भरोसा है, अपनी सेना के आंकड़े पे गलत मत कहिए।
और चीन, फिर, फिर आप बात मत करिए, आप, आप देखिए, आप बोल रही थी मैंने डिस्टर्ब नहीं किया, मैंने डिस्टर्ब नहीं किया। हमने तो बिल्कुल कहा हमारे 20 सैनिक थे, उनका पूरे सम्मान के साथ उनके गांव तक ले जाके अंतिम संस्कार कराया गया। मगर ये चीन के बारे में कहते हैं, आज जाके जरा चीन की हालत देख लीजिए।